प्यारे बच्चों, class ninth English set two का आंसर आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। बहुत सारे बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था कि इंग्लिश JCERT द्वारा जारी किया गया मॉडल सेट का आंसर बताइए सर। तो बच्चों के रिक्वेस्ट पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, क्योंकि जब भी मैं वीडियो डालूंगा सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन चला जाएगा। अब वीडियो को इंग्लिश के बच्चों तक जरूर शेयर करें। आप लोग निर्देश पढ़ लीजिएगा, पहला सेट का भी बना हुआ है, आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक में जाके देख सकते हैं या फिर प्लेलिस्ट में भी जाके देख सकते हैं। ये कहानी है सेक्शन वन दस मार्क्स का। ये कहानी को पढ़ना है। ये कहानी कहता है कि प्रिय पाठक, कोई पुरस्कार मेरे रास्ते में नहीं आया, नाम और प्रसिद्धि और यहाँ तक कि धन। हाँ, अनगिनत बार मेरा नाम और तस्वीरें रांची प्रिंट मीडिया में छपी थी। कुछ वर्षों के लिए मैं हिंदुस्तान टाइम्स में अंग्रेजी उपयोगों पर एक नियमित कॉलम भी लिख रहा था, लेकिन पुरस्कार सिर्फ नहीं हुआ। यही है, लेकिन हर बार एक पूर्व छात्र ने मुझे मेरे व्यवसाय और मुहावरे की कक्षाओं के लिए धन्यवाद देने के लिए संदेश दिया या बुलाया, जो कक्षाओं ने उन्हें अपने एनडीए को साफ करने में मदद की। यह एक पुरस्कार था। मैं यह सब अपने यंगिस्तान सहयोगियों के लिए एक तरफ के संदेश के रूप में लिखता हूँ, जो क्रेडिट के लिए भूखे हैं लेकिन कोई भी नहीं मिलता है। एक स्पष्ट विवेक और आत्मसंतुष्टि अमूल्य संपत्ति है, पुण्य अपना ही इनाम है। तो ये कहानी है बच्चों। इस पर पहला क्वेश्चन कहता है, वक्ता के अनुसार वास्तविक इनाम क्या है? तो इसका आंसर है, वक्ता के अनुसार गुण वास्तविक प्रतिफल है। दूसरा क्वेश्चन कहता है, वक्ता के किस कथन से पता चलता है कि वह शहर में एक ज्ञात व्यक्ति है? तो अनगिनत बार उनके नाम और तस्वीरें को रांची प्रिंट मीडिया में छा, छापा गया था। इससे पता चलता है कि वह शहर में एक ज्ञात व्यक्ति है। तीसरा क्वेश्चन कहता है, किस तरह से स्पीकर को मिला है अवार्ड? तो वक्ता को एक पूर्व छात्र के माध्यम से पुरस्कार मिलता है जिसने अपनी कक्षाओं को धन्यवाद दिया। चौथा क्वेश्चन है, स्पीकर के अनुसार अमूल्य संपत्ति क्या है? तो इसका आंसर है, एक स्पष्ट विवेक और आत्मसंतुष्टि अमूल्य संपत्ति है। उसके बाद है, वाक्य पूरा करें। तो इसमें है ए नंबर, मैं अपने यंगिस्तान सहयोगियों के लिए संदेश का एक प्रकार के रूप में यह सब लिखने डॉट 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 है, तो इसका हो जाएगा मैं यह सब अपने यंगिस्तान सहयोगियों के लिए एक तरफ के संदेश के रूप में लिखता हूं जो क्रेडिट के लिए भूखे हैं लेकिन कोई भी नहीं मिलता है।
दूसरा वाला कहता है, कुछ वर्षों के लिए मैं एक नियमित कॉलम भी लिख रहा था डॉट डॉट डॉट। तो इसका आंसर है, कुछ वर्षों के लिए मैं हिंदुस्तान टाइम्स में अंग्रेजी उपयोगों पर एक नियमित कॉलम भी लिख रहा था। छठा नंबर क्वेश्चन है, पुरस्कार और प्रसिद्धि शब्दों के साथ वाक्य बनाएं। तो पुरस्कार का हो जाएगा बच्चों, उन्होंने सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जीता, और प्रसिद्धि का हो जाएगा, उन्होंने एक लेखक के रूप में प्रसिद्धि प्राप्त की। सातवां नंबर क्वेश्चन है, मार्ग के लिए एक उपयुक्त शीर्षक दे। तो इसका हो जाएगा नाम और प्रसिद्धि। बी सेक्शन में है कि किसी भी दो का आपको आंसर करना है। तो आठवां नंबर क्वेश्चन है, अपने बड़े भाई को एक पत्र लिखे कि आप जीवन में बेहतर करने के लिए अपने स्वास्थ्य और अध्ययन का ख्याल कैसे रख रहे हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा मेन रोड रांची, 15 मई 2022, मेरे प्यारे विकास, मुझे अभी अभी आपकी वार्षिक रिपोर्ट मिली है। मुझे यह देखकर खुशी हो रही कि आप अपनी कक्षा में पहले स्थान पर रहे हैं। हालांकि एक शिकायत है, मैंने सुना है कि आप अच्छे स्वास्थ्य को नहीं रख रहे हैं, मतलब आप अच्छे स्वास्थ्य मतलब स्वास्थ्य का ध्यान नहीं दे रहे हैं, आप व्यायाम भी नहीं करते हैं नियमित रूप से, आप अक्सर बीमार पड़ जाते हैं। यह सब बहुत चिंता का कारण बनता है। याद रखें कि स्वास्थ्य ही धन है। आपको अच्छा और पौष्टिक भोजन लेना चाहिए। आपको स्कूल की गतिविधियों और कम से कम एक खेल में भी भाग लेना चाहिए। स्वास्थ्य आपकी मुख्य चिंता का विषय होना चाहिए। मुझे आशा है कि आप इसका ठीक से ख्याल रखेंगे। सप्रेम तुम, आ, तुम्हारा प्यार से सुरेश कुमार। नौवां नंबर क्वेश्चन कहता है, अपने स्कूल के हेडमास्टर को एक आवेदन लिखें और उनसे स्कूल पुस्तकालय में पर्याप्त पुस्तकों की व्यवस्था करने का अनुरोध करें। तो इसका आंसर हो जाएगा टू the headmaster, राजकीय उच्च विद्यालय चतरा, दिनांक 12/4/2022, विषय पुस्तकालय में पुस्तकों की उपलब्धता के लिए अनुरोध। सर मतलब महोदय, उचित सम्मान, सम्मान और विनम्र सबमिशन के साथ मैं यह बताने के लिए कहता हूं कि आपके स्कूल में 10वीं कक्षा में पढ़ रहा हूं। मैं स्कूल पुस्तकालय में अंग्रेजी व्याकरण की एक पुस्तक प्राप्त करना चाहता हूं। मुझे अभी तक यह नहीं मिला है। मैं महसूस कर रहा हूं कि स्कूल पुस्तकालय में इस पुस्तक की पर्याप्त संख्या नहीं है, इसलिए मैं आपसे अनुरोध, अनुरोध करता हूं कि स्कूल पुस्तकालय में ऐसी पुस्तकों की अधिक प्रतियां प्राप्त करें। धन्यवाद। ईमानदारी से आपका प्रत्यूष, कक्षा 10, रोल नंबर 25, अनुभाग बी। दसवां नंबर क्वेश्चन कहता है, खेल और खेल का मूल्य या एक गांव के, एक गांव में जीवन पर एक पैराग्राफ लिखे। तो खेल और खेल का मूल्य, तो यहाँ है बच्चों, खेल और खेल हमारे जीवन में महत्वपूर्ण है। खाने पीने की तरह वे भी बहुत महत्वपूर्ण है। खेल के बिना जीवन नीरस है। खेल और खेल हमारे अंदर साथी भावना की भावना विकसित करते हैं। वे हमारे दिमाग को प्रशिक्षित करते हैं और हमारी सोच को आकार देते हैं। एक असली खिलाड़ी एक सच्चे सज्जन है। खेल और खेल हमारे अंदर सहयोग, अनुशासन, ईमानदारी और खेल भावना पैदा करते हैं। एक खिलाड़ी में प्रतियोगिता की एक स्वस्थ भावना होती है। वह खेलने की खातिर खेलता है और कभी भी दूसरों से ईर्ष्या नहीं करता है। अब अपने गांव पर एक लिखना है बच्चों, तो हमारे गांव में जीवन शांतिपूर्ण है लेकिन सुखद नहीं है। हमारे गांव में सड़क और बिजली नहीं है, इनमें कोई अस्पताल और डिस्पेंसरी नहीं है। हमारे गांव में प्रकृति का सुख है, हरे भरे मैदानों सुंदर बगीचों की तरह दिखते हैं। यहाँ ताज़ी हवा और पानी मिलता है। यह प्रदूषण से मुक्त है। यह शहर के जीवन की हलचल और और हलचल से मुक्त है। हमें शुद्ध दूध और भोजन मिलता है। गांव में रहना सेहत के लिए अच्छा है, लेकिन हमारे यहाँ कई चीज़ों की कमी है। ज़रूरत के समय हम चिकित्सा सहायता प्राप्त करने में सक्षम नहीं हैं। यहाँ अखबार और पत्रिकाएँ आसानी से उपलब्ध नहीं है। हमारे पास दूर दराज के स्थानों पर आसानी से जाने के लिए परिवहन का कोई साधन नहीं है। हमें एक लंबी दूरी के बाद दोस्तों और रिश्तेदारों से पत्र मिलते हैं। मतलब बहुत देरी के बाद, लंबी देरी के बाद हम लोग हम लोगों को दोस्तों और रिश्तेदारों से पत्र मिलते हैं, लेकिन यहाँ अमन चैन है। हमारे गांव वाले सदराव के साथ रहते हैं। इस प्रकार यहाँ का जीवन शांतिपूर्ण और खुश है, लेकिन आराम और विलासिता की कई चीज़ों की कमी है। उसके बाद सेक्शन सी है, नीचे दिए गए उद्धरणों को पढ़ें और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। तो चिलचिलाती और घूट की सूरज और हवा में ब्राउजिंग सख्त है, घुमा मुरझाना और फिर यह किया जाता है। तो इसमें सीधे क्वेश्चन में आते हैं हम लोग बच्चों। उस कविता का नाम बताइए जहाँ से यह लिया गया है पाठ को। तो यह है एक पेड़ को मारने पर। दूसरा है इन पंक्तियों को किसने लिखा है? तो गीवे पटेल ने लिखा है। गन सी नंबर कहता है पेड़ का जीवन कैसे समाप्त होता है? तो सूर्य और वायु पेड़ को तब तक जीवन देते हैं जब तक कि वह पृथ्वी द्वारा दृढ़ता से आयोजित रहता है, लेकिन सूरज और हवा के संपर्क में आने पर एक पेड़ की जड़ें मर जाती है। बारह नंबर क्वेश्चन है, इस अंश को पढ़ना है और सवाल के जवाब देना है। तो उन्नीस सौ बावन के एवरेस्ट मिशन के दौरान संतोष यादव ने एक पर्वतारोही को विशेष देखभाल प्रदान की जो दक्षिण कर्नल पर मर रहा था। वह दुर्भाग्य से उसे बचाने में असफल रही। हालांकि वह एक और पर्वतारोही मोहन सिंह को बचाने में कामयाब रही जो उसी भाग्य के साथ मिले होते अगर उसने अपने ऑक्सीजन को उसके साथ साझा नहीं किया होता। अब इसमें ए नंबर क्वेश्चन कहता है संतोष यादव ने अपने साथी पर्वतारोही की कैसे मदद की? तो उसने अपने ऑक्सीजन को उसके साथ साझा किया और उसकी जान बचाई। बी नंबर है क्वेश्चन, संतोष यादव के बारे में इसमें क्या कहा गया था? तो संतोष यादव ने पर्वतारोही की विशेष देखभाल की।
सी नंबर कह रहा है मार्ग से नियति के लिए एक शब्द का चयन करें, तो इसका हो जाएगा कर्म। तेरह नंबर क्वेश्चन कहता है कवि कैसे सुझाव देता है कि पृथ्वी पर सभी लोग एक जैसे हैं? तो कवि का सुझाव है कि पृथ्वी पर सभी लोग समान हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि दुनिया भर में भूमि हमारे जैसे हैं। यह एक ही कार्य है जिस पर हम चलते हैं, मतलब एक ही पथ है जिस पर हम चलते हैं और मर जाते हैं। मृत्यु के बाद हमारी राख उसमें घुल मिल जाती है। चौदह नंबर क्वेश्चन है खून बहने वाली छाल का क्या अर्थ है? क्या यह खून बहता है? तो इसका आंसर है पेड़ की छाल या बाहरी त्वचा घायल हो जाती है तब को उसमें चाकू को छेदता है। जैसे जैसे शरीर से खून निकलता है वैसे ही छाल से कुछ रस बाहर निकलता है, लेकिन यह समय बीतने के साथ ठीक हो जाता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है संतोष यादव को पर्यावरण के प्रति चिंता क्या दर्शाती है? तो संतोष एक महान और साहसी पर्या पर्यावरणविद थे, जबकि उसने माउंट एवरेस्ट पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने का काम पूरा कर लिया था। उसने वहां से 500 किलोमीटर कचरा एकत्र किया था, उसने इसे नीचे उतारा। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है अब्दुल कलाम ने अपनी पहली मजदूरी कैसे अर्जित की? तो आंसर है उन्होंने ट्रेन से फेंके गए अखबारों के बंडलों को पकड़ने में अपने चचेरे भाई समउद्दीन की सहायता करके अपनी पहली मजदूरी अर्जित की। सत्रह नंबर क्वेश्चन है उड़ीसा के लोगों के जीवन में सुपर साइक्लोन ने क्या कहर बरपाया है? तो सुपर साइक्लोन ने तटीय उड़ीसा को पूरी तरह से तबाह कर दिया है। इसके बाद भारी बारिश और बाढ़ आई, दोनों ने मिलकर सैकड़ों घरों को आग के हवाले कर दिया, जिससे हजारों लोगों की मौत हो गई। अठारह नंबर क्वेश्चन कहता है गुरु अपने शिष्य के जीवन को बचाने के लिए कैसे प्रतिबंधित करता है? तो गुरु राजा से कहता है कि जब सबसे पहले जो दाव पर मरेगा वह उस देश के राजा के रूप में पुनर्जन्म लेगा। वह राजा को लुभाता है और खुद पहले दाव पर चढ़ जाता है। इस प्रकार गुरु अपने शिष्य के प्राणों को बचाता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है द लास्ट लीफ कहानी ने जॉन्सी के चरित्र चित्रण को लिखिए। तो जॉन्सी एक युवा चित्रकार था जो सू के साथ रहता था। वे तीन मंजिला ईंट के घर में शीर्ष पर एक फ्लैट में रहते थे। जॉन्सी एक दुबला और नाजुक युवक युवा लड़की थी। एक बार उसे निमोनिया का दौरा पड़ा था। उसकी हालत बिगड़ गई। उसकी जांच करने के बाद डॉक्टर ने घोषणा कर की कि उसके ठीक होने की संभावना कम थी।
उनकी शारीरिक, उसकी समस्या शारीरिक से अधिक मनोवैज्ञानिक थी। जॉन्सी एक कमज़ोर दिल और अंधविश्वास की लड़की थी। उसने एक मूर्खतापूर्ण अंधविश्वास विकसित किया था, यह था कि वह उस क्षण मर जाएगी जब आईवी पर अंतिम पत्ता नीचे गिर गया। लेकिन सू की निस्वार्थ सेवा और बेहरमन की उत्कृष्ट कृति the last leaf ने उसे बचाया। उसने जीने की अपनी इच्छा वापस पा ली और जल्द ही ठीक हो गई। बेहरमन ने उसे बचाने के लिए अपनी जान दे दी। उनकी उत्कृष्ट कृति the last leaf ने जॉन्सी में रहने की इच्छा को पुनर्जीवित किया था। तो बच्चों, ये क्लास नाइन्थ इंग्लिश का सेट टू है, सेट वन का भी बना हुआ है, आप लोग प्ले लिस्ट में देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिएगा। Bye bye.